Hello everyone, welcome to my channel Learn with Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे जिसमें आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे पैरों के तलवे में या फिर एड़ियों में दरारें पड़ जाना, वहाँ से स्किन निकलना और खाल निकल जाना या फिर नाखून में फंगल इन्फेक्शन हो जाना। तो आप यहाँ पे देखिए इस तरीके से नाखून में फंगल इन्फेक्शन हो गया है या फिर त्वचा पर रैशेस हो जाना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से वाइट वाइट जो स्पोटिस हो जाते हैं, इसे इस तरीके से स्किन पे रैशेस हो जाते हैं। तो ये जो सारी हेल्थ प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली Medicine के बारे में आज हम सीखेंगे कि ये प्रॉब्लम्स को कौन सी Medicine सॉल्व करेगी, जिसका नाम है लुलिकोनाजोल। तो आज हम लुलिकोनाजोल के बारे में स्टडी करेंगे। Myself Miss Faiza Zakhwala, I am pharmacist and assistant professor. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो लेक्चर लुलिकोनाजोल, जो कि एक एंटी फंगल क्रीम है, तो स्किन पे लगाने की होती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लुलिकोनाजोल, ये इसका ब्रांड नेम है लोफेटिन क्रीम। तो आज का हमारा वीडियो लेक्चर लोफेटिन क्रीम पे रहेगा। तो सबसे पहले हम जाने तो लुलिकोनाजोल वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है। तो लुलिकोनाजोल एक ऐसी क्लास की Medicine है जिसका नाम है एंटी फंगल। तो anti fungal medicine numbers of fungal infection को ट्रीट करती है और ये जो क्रीम है उसका जो कंपोजिशन रहता है लुलिकोनाजोल वन परसेंट। अब हम जानें तो इसे मैन्युफैक्चर एबोट फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। तो आप यहाँ पे देखिए ये एबोट का कंपनी का पिक्चर है यहाँ पे। तो अब हम सीखें कि अदर ऐसे कौन से यूजेस है जिसमें आप लुलिकोनाजोल और एंटी फंगल ये जो क्रीम है वो ले सकते हो, जिससे कि यहाँ पे वेरियस नंबर्स ऑफ इन्फेक्शन है। जैसे कि आप देखिए स्किन में फंगल इन्फेक्शन हो जाना, रिंग वॉर्म होना, tinea infection, topical fungal infection यानी कि स्किन के ऊपरी हिस्से में और सुपरफिशियल के भाग में वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है, एक्जेमा और अदर ऐसे स्किन डिजीजेस है जो कि फंगल इन्फेक्शन के कारण होता है। तो ये जो सारी कंडीशंस है उसमें आप लुलिकोनाजोल ये जो क्रीम है वो ले सकते हो। Now video के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे इस बुक का रिव्यू देख सकते हो। इस तरीके से ये जो बुक है वो पूरी आएगी, ये पूरी बुक कलर प्रिंटेड में रहती है। तो आपके साथ, आपको हमारे साथ यही से ही स्टडी करना अच्छा लगता है तो आप ये जो हमारी बुक है वो ऑर्डर करवा सकते हो, जिसकी प्राइस आपको रहेगी रुपीज़ सेवन फोर्टी नाइन। तो ऑर्डर करने के लिए आप इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि इसकी लेबल स्टडी क्या है। अगर लुलिकोनाजोल और लोफिटिन जो उसका ब्रांड नेम है उसके बारे में हम जानें, इसकी लेबल स्टडी को देखें तो यहाँ पे एबोट का लोगो है, luliconazole cream one percent weight by weight यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे उसका ब्रांड नेम है, यहाँ पे हिंदी में भी लिखा हुआ है फिफ्टी ग्राम। मीन्स के यहाँ पे ये जो क्वांटिटी है वो लिखी हुई है, कैसे यूज़ करना है वो भी है, और यहाँ पे external use only and warning दी है। तो यहाँ पे उसका कंपोजिशन है। तो इस तरीके से इसकी लेबल स्टडी रहती है। अब डिटेल में जाने कि इनर पैकेजिंग कैसे रहेगा, तो इसका इनर पैकेजिंग इस तरीके से आपको फ्रंट व्यू, ये है बैक व्यू और ये साइड व्यू। तो इस तरीके से आपको इसकी लेबल स्टडी रहती है। अब मैकेनिज्म के बारे में सीखे कि ये Medicine हमारी बॉडी में जाके वर्क करे कैसे करेगी। तो ये Medicine एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटी फंगल के क्लास से बिलोंग करती है। तो जब भी आप ये Medicine ले रहे हो, आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि यहाँ पे स्क्विलिन में से लेनोस्ट्रोल बनता है और लेनोस्ट्रोल में से अर्गोस्ट्रोल बनता है। तो इसके बीच में लेनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेज ये एक एंजाइम है। तो लुलिकोनाजोल जब भी आप क्रीम लेते हो तो ये एंजाइम जो है वो ब्लॉक हो जाता है। अगर ये एंजाइम ब्लॉक होगा तो आगे अर्गोस्टेरॉल नहीं बनेगा, तो अर्गोस्टेरॉल नहीं बनता है तो फंगल सेल वो डेथ हो जाता है और वो अपना जो सेल ग्रोथ है वो कम हो जाएगा और फंगस जो है वो धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। अब हम उसकी डोज के बारे में जानें कि इसका कितना डोज है और पेशेंट को कितनी बार लगाना है। तो डोज का आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो क्रीम है वो स्किन पे आपको इस तरीके से अप्लाई करनी है। तो इसका जो एप्लीकेशन है दिन में दो से तीन बार आप जहाँ पे अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे ये क्रीम लगा सकते हो। अब हम सीखें कि ये इस Medicine को यूज़ कैसे करना है, ये जो क्रीम है उसे हम यूज़ कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए स्टेप लिखे हुए हैं वन टू थ्री। तो how to use, सबसे पहले आपको जो आपकी जो क्रीम की ट्यूब है उसे स्क्वीज करना है। स्क्वीज करने के बाद जहाँ पे आपको फंगल इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे इस क्रीम को अप्लाई करना है और जेंटली आपके जो एप्लीकेटर है उससे आपको स्प्रेड कर लेना है। तो इस तरीके से इसका यूजेस रहेगा। अब प्राइस के बारे में जानें तो इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है 2024 की, यहाँ पे आप देखिए इसके थ्री वेरिएंट्स है लोफिटिन क्रीम के, तो 10 ग्राम, 30 ग्राम एंड 50 ग्राम। तो अगर आप 10 ग्राम लेते हो तो उसकी प्राइस आपको रुपीज़ नाइन्टी नाइन रहेगी। आप 30 ग्राम ले रहे हो तो उसकी 299 एंड 50 ग्राम की 239। तो ये बेस्ट प्राइस रहती है 2024 की। अब साइड इफेक्ट्स के बारे में जानें, ये क्रीम आप जब भी अपने स्किन पे लगा रहे हो तो उसके कारण आपको ड्राई स्किन, स्किन पीलिंग यानी कि स्किन निकलना, स्किन की खाल निकलना, ब्लिस्टर ऑन स्किन, ब्लिस्टर हो सकते हैं, या फिर एप्लीकेशन साइट जहाँ पे आप अप्लाई कर रहे हो वहाँ पे आपको बर्निंग सेंसेशन, इरिटेशन, रैशेस और रेडनेस जैसी इफेक्ट दिखने लगती है। अब वार्निंग यानी कि कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में जानें तो अगर आपको इस Medicine यानी कि लुलिकोनाजोल और उसकी जो अदर कंपोजिशंस है उससे आपको एलर्जिक रिएक्शन है तो आपको ये Medicine अवॉइड करनी है, ये क्रीम नहीं लगानी है। 12 साल से कम बच्चों में ये Medicine यूज़ नहीं करनी है।
नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे हमारी जो बुक है वो देख सकते हो। तो ये बुक पूरी तरीके से कलर प्रिंटेड बुक आएगी। तो आपको हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है और हमारी ये जो बुक है वो आपको परचेस करनी है तो आपको हमें इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करके हमारी जो बुक है वो सेवन फोर्टी नाइन में परचेस कर सकते हो। नाउ अदर वार्निंग्स के बारे में देखें, जैसे कि आपको आ, जो ये जो एरिया है आई, माउथ, नोज और वजाइनल एरिया, तो इस एरिया के आसपास ये जो क्रीम है वो आपको नहीं लगानी है, बिकॉज ये जो क्रीम है ये for external application only specially लिखा हुआ है। ये जो क्रीम है वो आपको इनर साइड एरिया में नहीं लगानी है, आँख, नाक और जो प्राइवेट पार्ट है उसके अराउंड आपको यूज नहीं करनी है। नाउ अब हम जाने कि इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी, तो इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी यूएसएफडीए के अकॉर्डिंग सी रहती है, जो कि प्रेगनेंसी में सेफ नहीं है। तो अगर आप ये Medicine ले रहे हो या फिर आप लेने का सोच रहे हो तो आप अपने एक बार गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करवा लीजिए, उसके बाद ये Medicine आप ले सकते हैं। नाउ ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में देखें कि लुलिकोनाजोल और इसका जो नाम है लोफेटिन, तो ये ड्रग दूसरी कौन कौन सी ड्रग के साथ ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है, चलिए देखते हैं। एमिसल्प्राइड, सिलोस्टाजोल, क्लोरप्रोमाजिन एंड एरिपिप्राजोल। तो ये जो ड्रग है उसके साथ लुलिकोनाजोल ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है, तो हमें लुलिकोनाजोल के कॉम्बिनेशन में ये मेडिसिन्स अवॉइड करनी है, नहीं लेनी है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज एंड Medicine के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करके भी मुझे बता सकते हैं आपको कौन सी डिजीज और कौन से Medicine के बारे में जानकारी चाहिए। Thank you for watching my video.